नमस्कार, क्रांती ओर्यसा में आपका स्वागत है। रितेश का कक्षा तीसरी में पढ़ता था। उसके पास तीन छोटे प्यारे प्यारे खर्गोश थे। रितेश अपने खर्गोश को बहुत प्यार करता था। वो स्कूल जाने से पहले पाक से हरे भरे कोमल घास लाकर अपने खर्गोश को खिलाता था। और फिर स्कूल जाता था। स्कूल से आकर भी उसके लिए घास लाता था। एक दिन की बात है रितेश को स्कूल के लिए देरी हो रही थी। वो घास नहीं ला सका और स्कूल चला गया जब स्कूल से आया तो खरगोश अपने घर में नहीं था रितेश ने खूब भूणधा परंतु कहीं नहीं मिला सब लोगों से पूछा मगर खरगोश कहीं भी नहीं मिला रितेश उदास हो गया रूरोकर आखे लाल हो गई रितेश अप पाक में बैठ कर दोने लगा कुछ देर बाद बल देखता है कि उसके तीनों खरगोश घास खा रहे थे और खेल रहे थे रितेश को खुशी हुई और वो समझ गया कि इनको भूफ लगी थी इसलिए ये पाक में आये है मुझे भूफ लगती है तो मैं मा से खाना मांग लेता हूँ पर इनकी तो मैं भी नहीं है उसे दुपी हुआ और खरगोश को मिलने की खुशी हुई नेतिक शिक्षा जो दूसरों के दर्ब को समझता है उसे देख छू भी नहीं पता